हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी को, सभी बच्चों का स्वागत है, सभी को जय हिंद। आ जाएंगे मेरे सभी अग्निवीर फटाफट से। बेटा जी, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हर रोज़ शाम को साढ़े सात बजे से आर्मी अग्निवीर परीक्षा 2024 के लिए साइंस के बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग कवर करते हैं। तो बेटा आज उसी सीरीज़ में हमारा तेरहवां पार्ट है, ठीक है। जो बच्चे आर्मी अग्निवीर 2024 में निश्चित रूप से सफलता पाना चाहते हैं, वर्दी की जंग जीतना चाहते हैं बेटा, उन सभी बच्चों के लिए पेपर के मतलब के सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो जाएंगे पेपर से पहले पहले। चलिए बढ़ते हैं जी फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और सभी बच्चे फटाफट से कमेंट करते रहेंगे बेटा। और हर बच्चे को इन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF भी मिलेगी, किसी बच्चे से एक भी पैसे का कोई भी खर्चा नहीं लिया जाएगा। बताइएगा बेटा, पहला क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है? भालू से, बिल्ली से, मनुष्य से या फिर बंदर से? बताएं, तेजी के साथ में जवाब दें भाई, फटाफट से जवाब दें। आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है? तो मेरे लाडले बच्चों, आर एच फैक्टर का नाम संबंधित है किससे? बंदर से। फटाफट से बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तेजी के साथ में जवाब देते रहेंगे भाई। पूछ रहा है कि मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन की अनुभूति कराने के लिए केंद्र स्थित होते हैं? बताएं, तेजी के साथ में जवाब दें, फटाफट से जवाब देंगे मेरे भाई। मनुष्य के मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से तृप्ति की अनुभूति कराने वाले केंद्र स्थित होते हैं? मस्तिष्क के गोलार्ध में, हाइपोथैलेमस में, अनुमस्तिष्क में या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएं बेटा, फटाफट से जवाब दें। मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से संबंधित अनुभूति कराने वाले केंद्र स्थित होते हैं? तो राइट आंसर बन जाएगा बेटा इसका हाइपोथैलेमस। जिन बच्चों का बी ऑप्शन है बेटा उनका एकदम सही है, बाकी बच्चे इसका जवाब याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मेरे अग्निवीरों से कि मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र क्या रहता है? सेरेबेलम रहता है, मेडुला आबलागटा रहता है, सेरेब्रम रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएंगे मेरे अग्निवीरों, फटाफट से जवाब देंगे, बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे, फटाफट से जवाब देंगे सभी साथी। सभी साथी तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई, पढ़ते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, कमेंट करते रहिए। जवाब बेटा आपका सही मिलेगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, गलत जवाब मिलेगा तो आपको सीखने को मिलेगा। मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र क्या रहता है? तो राइट आंसर हो जाता है इसका सेरेब्रम। क्या रहता है बेटा? सेरेब्रम रहता है। सी ऑप्शन बन जाएगा आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अग्निवीरों के लिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि सेरेब्रम किससे संबंधित है? यकृत से, नाड़ी से, हृदय से या फिर मस्तिष्क से? तो पिछले ही क्वेश्चन में पढ़ा है बेटा हम लोगों ने कि सेरेब्रम किससे संबंधित रहता है? मस्तिष्क से संबंधित रहता है। अभी थोड़ी देर में बताऊंगा बेटा इन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF आप लोग कैसे पा सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मेरे लाडले बच्चों कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा रहता है?
मस्तिष्क का रहता है, मध्य मस्तिष्क रहता है, प्रमस्तिष्क रहता है या फिर अनुमस्तिष्क रहता है? तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई मेरे सभी अग्निवीर, सभी मेरे फौजी भाई फटाफट से जवाब दे देंगे, बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे। तेजी के साथ में कमेंट करते रहो। और बेटा पेपर के मतलब के क्वेश्चंस हैं गुरुदक्षिणा के रूप में अंगूठे का निशान दबा करके वीडियो को लाइक कर दो अभी। और जो बच्चे पहली बार वीडियो पर आए बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लो, जिससे कि हर रोज़ की क्लास और हर सब्जेक्ट की क्लास टाइम से आप लोगों को मिलती रहे। बताएं बेटा, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा रहता है? तो राइट आंसर होता है मेरे प्यारे बच्चों इसका प्रमस्तिष्क। क्या रहता है? प्रमस्तिष्क रहता है मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग। अगला सवाल पूछ रहा है बेटा कि मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजना शक्ति होती है? बताइएगा, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजना शक्ति होती है? मस्तिष्क कोशिकाओं में बेटा, अस्थि कोशिकाओं में, यकृत कोशिकाओं में या फिर पेशी कोशिकाओं में? राइट आंसर देंगे फटाफट से, तेजी के साथ में जवाब देते हुए चलेंगे मेरे सभी साथी, सभी अग्निवीर तेजी के साथ में जवाब देंगे मेरे भाई। मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजना शक्ति होती है? मस्तिष्क कोशिकाओं में सबसे कम होती है। ए ऑप्शन बन जाएगा हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला सवाल पूछ रहा है बेटा आप लोगों से, रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंडस्टीनर ने की थी, ल्यूवेनहॉक ने की थी, वीएनर ने की थी या फिर लेवाइन ने की थी? बताओ बेटा फटाफट से जवाब दो, तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई, तेजी के साथ में फटाफट से कमेंट करेंगे। बेटा जी हर रोज शाम को साढ़े सात बजे से साइंस की प्रैक्टिस चलेगी अग्निवीर 2024 की परीक्षा के लिए, ठीक है। बताएं फटाफट से, रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? तो रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है बेटा? लैंडस्टीनर। रक्त समूह की खोज किसने की? लैंडस्टीनर नामक वैज्ञानिक ने की। अगला क्वेश्चन अग्निवीरों के लिए पूछ रहा है कि किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाई जाती हैं? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जिस बच्चे ने थोड़ी सी भी साइंस पढ़ी है, बायोलॉजी पढ़ी है, वो बच्चा फटाफट से इसका जवाब दे देगा। किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाई जाती हैं? ए में, ए बी में, बी में या फिर ओ में? फटाफट से आंसर करेंगे मेरे भाई। सभी अग्निवीर तेजी के साथ में जवाब देंगे, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। किस रुधिर वर्ग में दोनों एंटीबॉडी पाई जाती हैं बेटा? राइट आंसर बन जाएगा O blood group, D option हो जाएगा जी एकदम सही जवाब। आगे पूछ रहा है बेटा कि किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? ए में, बी में, ए बी में या फिर ओ में? फटाफट से जवाब देंगे।
हाँ जी बेटा जी, बताएंगे फटाफट से, किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती? तो सही जवाब होगा इसका blood group A B. Blood group A B में बेटा कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है। अगला सवाल मेरे अग्निवीरों के लिए पूछ रहा है, किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? बताएंगे किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? ब्लड ग्रुप ए में, ब्लड ग्रुप बी में, ब्लड ग्रुप ए बी में या फिर ब्लड ग्रुप ओ में? बताओ मेरे फौजियों, बताइए बेटा। जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ेगा, बाकी सब जनसंख्या का हिस्सा बन करके रह जाएंगे। जो पढ़ेगा बेटा वो आगे बढ़ेगा, बाकी सब जनसंख्या का हिस्सा बन करके रह जाएंगे। चंद दिनों का टाइम है बेटा, चंद दिनों का टाइम है, कुछ ही दिनों की बात है, इसमें मेहनत कर लो, निश्चित रूप से वर्दी आपकी होगी। बताइए किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? तो राइट आंसर बन जाएगा मेरे प्यारे बच्चों इसका ब्लड ग्रुप ओ। ठीक है, एंटीबॉडी दोनों होती हैं इसमें ब्लड ग्रुप में, लेकिन एंटीजन कोई सा भी नहीं पाया जाता है। डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अगला सवाल मेरे अग्निवीरों के लिए पूछ रहा है बेटा कि मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ पर होता है? हृदय में होता है, तिल्ली में होता है, अस्थि मज्जा में होता है या फिर यकृत में होता है? बताएंगे बेटा जी, तेजी के साथ में आंसर कर देंगे तो जीवन सफल हो जाएगा भाई, आपका भी और मेरा भी। बताइए बताइए, फटाफट से जवाब दीजिए, फटाफट से आंसर करिए। मानव शरीर में लाल रक्त का निर्माण, लाल रक्त कणों का निर्माण कहाँ पर होता है? तो कहाँ पर होता है प्यारे बच्चों? अस्थि मज्जा में होता है। अस्थि मज्जा का मतलब बोन मोरो मैरो। कहाँ पर होता है बेटा? बोन मैरो में होता है, अस्थि मज्जा में होता है। ठीक है, हम्म, हड्डियों के अंदर होता है। ठीक है, ध्यान में रखना है। मानव शरीर में लाल रक्त कणों का निर्माण कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा में। आगे पूछ रहा है बेटा जी कि शरीर में लाल रक्त कणिकाएं कितने दिनों तक जीवित रहती हैं, या फिर पूछ लेता है कि लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितने दिन का रहता है? साठ दिन का रहता है, एक सौ बीस दिन का रहता है, तीन सौ पैंसठ दिन का होता है या फिर चार सौ पैंसठ दिन का होता है। बताइए, इसका जवाब दीजिए, फिर इसके बाद में बताऊंगा कि इन क्वेश्चंस की फ्री PDF आप लोगों को कैसे मिलेगी। बताएं बच्चों, तेजी के साथ में जवाब दें। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितने दिन का रहता है? एक सौ बीस दिन का रहता है। कितने दिन का रहता है बेटा? एक सौ बीस दिन का रहता है। अब उन बच्चों को बता देता हूं बेटा जो बच्चे इन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF पाना चाहते हैं, उसके लिए क्या करना है बेटा, एक छोटा सा काम करना है आप लोगों ने। ये जो नंबर आप लोगों की स्क्रीन पर दिया हुआ है ना बेटा, इस नंबर को सेव कर लेना है। ये नंबर जो आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, इस नंबर को सेव कर लेना है। जब नंबर सेव हो जाए तब जाना बेटा व्हाट्सएप पर। ठीक है, पहले नंबर को सेव कर लेना है। सेव होने के बाद में व्हाट्सएप पर जाना है और व्हाट्सएप पर जा कर के बेटा क्या लिख करके भेज देना है, आर्मी लिख करके भेज देना है। क्या लिख करके भेज देना है? आर्मी लिख करके भेज देना है। और बेटा एक ही बार मैसेज करना है, बार बार मैसेज नहीं करना है। ठीक है, जैसे ही आपका मैसेज आएगा उस समय के तीन से पाँच घंटे के अंदर, तीन से पाँच घंटे के अंदर बेटा आप लोगों को एक Whatsapp ग्रुप में जोड़ दिया जाता है। आप लोगों को एक Whatsapp ग्रुप में जोड़ दिया जाता है, जिस ग्रुप में बेटा रात को 11 बजे, रात को 11 बजे से 12 बजे के बीच, रात को 11 बजे से 12 बजे के बीच जो कुछ भी जिस दिन पढ़ाया जाता है उन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF, उन सभी क्वेश्चंस की फ्री फ्री PDF इस वाले Whatsapp ग्रुप में डाल दी जाती है। फिर से बता देता हूँ एक बार कि इस वाले नंबर को सेव करना है अपने फ़ोन में, Whatsapp पर जाना है, Whatsapp पर आर्मी लिख करके भेज देना है, बार बार मैसेज नहीं करना है, एक बार मैसेज करना है। तीन से पाँच घंटे में आप लोगों को फ्री PDF वाले ग्रुप में जोड़ दिया जाता है बेटा, और रात को 11 से 12 बजे के बीच में फ्री PDF उस ग्रुप में भेज दी जाती हैं। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछ रहे हैं बच्चों, लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती हैं? लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती हैं? अभी पीछे भी यही क्वेश्चन आया, तिल्ली में, अस्थि मज्जा में, यकृत में या फिर वृक्क में। फटाफट से आंसर करेंगे मेरे भाई। सभी अग्निवीर तेजी के साथ में जवाब देंगे, ना रुकना है, ना झुकना है, ना थकना है, बस बढ़ते जाना है और मंजिल को पाते हुए जाना है। बताएंगे बेटा। जो बच्चे बेटा पहली बार आए हैं ना वीडियो पर, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लेंगे, जिससे कि हर रोज़ की हर सब्जेक्ट की क्लास टाइम से आप लोगों को मिलती रहे। लाल रक्त कणिकाएं कहाँ उत्पन्न होती हैं मेरे लाडले बच्चों? अस्थि मज्जा में होती हैं, बोन मैरो में होती हैं। कहाँ पर होती हैं? बोन मैरो में होती हैं। बी ऑप्शन बढ़ जाएगा एकदम राइट आंसर। अगला सवाल पूछ रहा है बेटा, लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बायोलॉजी का बहुत प्यारा क्वेश्चन है। लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? एरिथ्रोसाइटिस के नाम से जानी जाती हैं, इओसिनोफिल्स के नाम से जानी जाती हैं, ल्यूकोसाइटिस के नाम से जानी जाती हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएंगे मेरे भाई, लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? तेजी के साथ में जवाब देंगे। सभी मेरे अग्निवीर, सभी मेरे आर्मी की वर्दी चाहने वाले फटाफट से जवाब देते रहें भाई। जो पढ़ेगा बेटा वो आगे बढ़ेगा, जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ेगा। देश की सरकार के पास में देश की सारी जनसंख्या के लिए सरकारी नौकरी नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। अपने अपने हिस्से की नौकरी आप लोगों को खुद खुद की जिम्मेदारी पर लेनी पड़ेगी, छीननी पड़ेगी और मेहनत के दम पर। बेटा पढ़ाई ही वो हथियार है जो आपको आर्मी की वर्दी दिला सकता है। ठीक है, तो पढ़ लो, पढ़ लोगे तो बढ़िया रहोगे, नहीं पढ़ोगे तो गलियों में पत्थर मारते हुए रह जाओगे। इस बात की जिम्मेदारी आपको लेनी पड़ेगी। या तो आज अपने आंख और दिमाग को खोल लो, वरना जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन तो खुल ही जाएगा। बताओ बेटा, लाल रक्त कणिकाएं किस नाम से जानी जाती हैं? तो राइट आंसर बन जाएगा इसका एरिथ्रोसाइटिस के नाम से जानी जाती हैं। एरिथ्रोसाइटिस के नाम से जानी जाती हैं बेटा लाल रक्त कणिकाएं। अगला सवाल मेरे अग्निवीरों के लिए, जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट करता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? बताइएगा। जब मनुष्य के रक्त में कोई बाहरी पदार्थ जाता है तो उसको कौन देखता है, उसके साथ प्रतिक्रिया कौन करता है?
रेड ब्लड सेल्स करती हैं, वाइट ब्लड सेल्स करती हैं, जीव द्रव्य करता है या फिर पट्टिका अणु करते हैं। बताएं बेटा जी, तेजी के साथ में आंसर करें, बिल्कुल भी देरी ना करेगा भाई कोई भी बच्चा, कोई भी बच्चा बिल्कुल भी देरी ना करे, बिल्कुल भी देरी ना करें जवाब देने में। अंगूठे का निशान दबा करके वीडियो को लाइक करने में भी देरी ना करें मेरे भाई। गुरुदक्षिणा देना जरूरी है, वीडियो को लाइक करना ही आप लोगों की तरफ से हमारे लिए गुरुदक्षिणा है। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है मेरे प्यारे बच्चों? डब्ल्यूबीसी करता है बेटा, व्हाइट ब्लड सेल्स करती हैं। कौन करता है? White blood cells. अगला सवाल मेरे अग्निवीरों के लिए पूछ रहे हैं कि उच्च उन्नतांश पर मानव शरीर में आरबीसी पर क्या फर्क पड़ता है? आरबीसी का आकार बढ़ेगा, आरबीसी की संख्या घटेगी, आरबीसी का आकार घटेगा या फिर आरबीसी की संख्या बढ़ेगी। उन्नतांश का, उच्च उन्नतांश का मतलब बेटा ऊंचे स्थानों पर रहने वाले लोगों का। अगर कोई व्यक्ति ऊंचे स्थानों पर रहने लग जाए जैसे पहाड़ी क्षेत्र में, तो उनकी बॉडी की आरबीसी पर, रेड ब्लड सेल्स पर क्या फर्क पड़ेगा? तो बेटा राइट आंसर क्या होता है इसका कि आरबीसी की, रेड ब्लड सेल्स की जो संख्या है वो बढ़ जाएगी, उसकी बॉडी में आरबीसी बढ़ जाएंगी क्योंकि वहां पर गुरुत्वाकर्षण कम रहता है। पूछ रहा है बेटा लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? बताइएगा। हृदय को कहा जाता है, प्लीहा को कहा जाता है, वृक्क को कहा जाता है या फिर अस्थि मज्जा को कहा जाता है? बता दीजिए मेरे लाडले बच्चों, फटाफट से जवाब दीजिए, तेजी के साथ में कमेंट करिए, क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इधर उधर की बातें ना करेगा कोई भी बच्चा कमेंट में, कोई भी बच्चा कमेंट में इधर उधर की बातें नहीं करेगा, क्वेश्चन नंबर के साथ में जवाब देते रहें मेरे भाई। लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका प्लीहा। लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है बेटा? प्लीहा को कहा जाता है। सत्रहवें क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है बेटा, पूछ रहा है कि एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? पोषक पदार्थों की कमी के विरुद्ध, संक्रमण के विरुद्ध, विपत्ति के विरुद्ध या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएंगे बेटा, केवल पढ़ाई करेंगे, फालतू की बात कोई भी बच्चा नहीं करेगा। केवल पढ़ाई करेंगे मेरे लाडले बच्चों, पढ़ाई करने से ही आपको वर्दी मिल सकती है, मनोरंजन से या इधर उधर की बातों से नहीं मिलने वाली वर्दी, ध्यान में रखिएगा। एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? तो किसके विरुद्ध होता है? संक्रमण के विरुद्ध होता है। एंटीबॉडी का काम किसके विरुद्ध होता है बेटा? संक्रमण के विरुद्ध होता है। बी ऑप्शन होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कौन सा है बेटा? साल्मोनेला है, ई कोली है, राइजोबियम है या फिर स्यूडोमोनास है। तेजी के साथ में आंसर करें भाई। सभी फौजी क्या कर रहे हैं? दर्शक बन करके बैठे हैं, हाथ पर हाथ रख करके बैठे हो, तेजी के साथ में जवाब दो, खिलाड़ी बन करके मैदान में उतरो। सही जवाब मिला बेटा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और गलत जवाब निकला तो आपको सीखने को मिलेगा। दोनों ही स्थिति में फायदा आप लोगों का ही है, इस वजह से फटाफट से जवाब देते रहें। निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है? तो बेटा राइजोबियम जो रहता है ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया कहलाता है। सी ऑप्शन बन जाएगा इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब। तो मेरे फौजियों फटाफट से जवाब दे दो, सिंपल क्वेश्चन है, दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या रहता है? माइकोबैक्टीरियम रहता है, स्टेफाइलोकोकस कोकस रहता है, लैक्टोबैसिलस रहता है या फिर यीस्ट रहता है? बताएंगे मेरे प्यारे बच्चों। सभी मेरे लाडले बच्चे तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई, फटाफट से जवाब देंगे। दूध से दही के रूप में जमने का कारण क्या रहता है? तो बेटा दूध से दही के रूप में जमने का कारण क्या रहता है? लैक्टोबैसिलस रहता है। क्या रहता है? लैक्टोबैसिलस रहता है। सी ऑप्शन होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि सतनी के हृदय में कितने कोष्ठ रहते हैं, कितने चैम्बर्स होते हैं बताइएगा। दो रहते हैं, तीन रहते हैं, चार रहते हैं या फिर पांच रहते हैं। स्तनधारी जो रहते हैं उनके हृदय में, उनके हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं? Tell me the right answer within ten seconds my dear friends. बताओ मेरे अग्निवीरों, फटाफट से जवाब दो। सतनी के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो चार कोष्ठ होते हैं बेटा, चार चैम्बर होते हैं। सी ऑप्शन है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि वहेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं, कितने कोष्ठ होते हैं? दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं या फिर एक होता है? बताया जाए, फटाफट से आंसर किया जाए भाई, फटाफट से आंसर किया जाए, देरी ना करे कोई भी बच्चा, फटाफट से आंसर करें बेटा। अभी थोड़ी देर में बताने वाला हूं कि इन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF आप लोग कैसे पा सकते हैं। हर बच्चे को फ्री PDF दी जाएगी, किसी भी बच्चे से कोई भी खर्चा नहीं लिया जाएगा। और फ्री PDF इस वजह से दी जाती है बेटा जिससे कि आप इन सभी क्वेश्चंस का रिवीजन करके जिन क्वेश्चंस का जवाब आप नहीं जानते हैं उन क्वेश्चंस का जवाब भी अच्छे से जान सकें, पूरा कर सकें अपनी कमियों को अपने पेपर से पहले पहले। वहेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं मेरे प्यारे बच्चों? चार चैम्बर होते हैं। वहेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर होते हैं। आगे पूछ रहा है बेटा, सबसे विशाल जीवित स्तनपायी कौन है? हाथी है, मनुष्य है, नीली बहेल है या फिर ऊंट है? बताएंगे बेटे, तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई सभी फौजी। सबसे विशाल जीवित स्तनपायी कौन है? तो बच्चा बच्चा जानता है बेटा, ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल जो है वो सबसे विशालकाय स्तनपायी है। सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अब बेटा एक बार बता देता हूं कि इन सभी क्वेश्चंस की फ्री PDF कैसे पा सकते हो। बेटा फ्री PDF पाने के लिए इस वाले नंबर को सेव करना है अपने फ़ोन में, और जब नंबर सेव हो जाए तब जाना है व्हाट्सएप पर, और व्हाट्सएप पर जाकर के बेटा एक ही मैसेज करना है और एक ही बार करना है, बार बार मैसेज नहीं करना। हाय हेलो कोई लिख करके नहीं भेजेगा, केवल आर्मी लिख करके भेजना है बेटा व्हाट्सएप पर। जब इस नंबर को सेव कर लोगे व्हाट्सएप पर जाकर व्हाट्सएप पर आर्मी लिख करके भेजना है।
एक ही बार मैसेज करना है और बेटा तीन से पाँच घंटे का टाइम लगेगा। बार बार मैसेज नहीं करना है, तीन से पाँच घंटे का टाइम लगेगा। तीन से पाँच घंटे के अंदर अंदर बेटा, तीन से पाँच घंटे के अंदर अंदर आप लोगों को एक Whatsapp ग्रुप में जोड़ दिया जाता है। आप लोगों को एक Whatsapp ग्रुप में जोड़ दिया जाता है बेटा। और इस ग्रुप में मेरे प्यारे बच्चों रात को रात को 11 से 12 बजे के बीच, रात को 11 बजे से 12 बजे के बीच हर रोज़ की फ्री PDF डाल दी जाती हैं। हर रोज़ जो कुछ भी पढ़ाया जाता है उन क्लासेस की फ्री PDF डाल दी जाती है मेरे लाडले बच्चों, ठीक है। अगर किसी को बात समझ में ना आई हो तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके देख लेना, डिटेल में बताया मैंने कैसे कैसे मिलेगी PDF. चलिए बच्चा लोगों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछ रहा है बेटा, लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? चूहे में, खरगोश में, बिल्ली में या फिर चमगादड़ में? तेजी के साथ में आंसर करते हैं भाई मेरे सभी युवा साथी, मेरे सभी फौजी भाई, मेरे सभी अग्निवीर फटाफट से जवाब दे देंगे। सभी अग्निवीर तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई। लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? बताओ बेटा, फटाफट से जवाब दो, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। तेजी के साथ में आंसर करते हुए चलें, फटाफट से आंसर करते हुए चलें मेरे भाई। लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है मेरे प्यारे बच्चों, बताइए, बताओ बेटा बताओ। चलिए, लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? चमगादड़ में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है मेरे लाडले बच्चों? चमगादड़ में पाया जाता है। भाई एक बार सभी साथी अंगूठे का निशान दबाकर वीडियो को लाइक करके गुरु दक्षिणा दे दो, बार बार मत कहलवाओ इसके बारे में। और नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लो, जिससे कि हर रोज़ की क्लास टाइम से आप लोगों को मिलती रहे। और बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछ रहा है कि मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को पालतू बनाया था? कुत्ता को, गाय को, बिल्ली को या फिर बकरी को? बताओ मेरे अग्निवीरों, बताओ मेरे फौजियों, सभी के सभी जवाब दीजिए। सबके सब बच्चे जवाब देंगे कि मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जानवर को पालतू बनाया था। तो अधिक समय खराब ना करते हुए सही जवाब है इसका कुत्ता, ए ऑप्शन बन जाएगा राइट आंसर। आगे पूछ रहा है बेटा, अंडा देने वाला स्तनधारी कौन है? स्तनधारी वैसे बच्चे पैदा करते हैं, लेकिन ऐसा स्तनधारी कौन है जो अंडे देता है? चूहा है, मेंढक है, कंगारू है या फिर प्लेटिपस है? बताओ बेटा, अंडा देने वाला स्तनधारी कौन है? अंडा देने वाला स्तनधारी कौन है? तो राइट आंसर बन जाएगा इसका डी ऑप्शन, यानी कि प्लेटिपस। डी ऑप्शन हो जाएगा बेटा एकदम सही जवाब। अगला क्वेश्चन मेरे अग्निवीरों के लिए पूछ रहा है, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? घोड़े की होती हैं, हिरण की होती हैं, वहील की होती हैं या फिर ऊंट की होती हैं? बताओ बेटा।
तेजी के साथ में जवाब दीजिए, सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी की होती हैं? सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं? तो राइट आंसर बनेगा इसका हिरण। राइट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? हिरण हो जाएगा। तेजी के साथ में बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से नियत तापी प्राणी कौन सा है? नियत तापी मतलब जिसका जो तापमान है वो नियत रहता है, फिक्स्ड रहता है। जैसे ह्यूमन बॉडी का रहता है ना, ह्यूमन बॉडी का चाहे सर्दियां हों चाहे गर्मियां हों, कितना रहता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस रहता है, या फिर 98.6 डिग्री क्या रहता है, फ़ारेनहाइट रहता है, ठीक है। ये नियत तापमान रहता है। तो ऐसे ही इनमें से कौन सा प्राणी है जो नियत तापी है? शार्क है बेटा, छिपकली है, चमगादड़ है या फिर सांप है? बताओ, तेजी के साथ में जवाब दो। ऐसा प्राणी कौन सा है चार ऑप्शंस में से जो निश्चित तापमान रखता है हर मौसम में? बीमार है तो अलग बात है, वैसे नियत तापमान रहता है। तो सही जवाब बनेगा बेटा इसका चमगादड़। क्या बनेगा इसका सही जवाब? चमगादड़ बनेगा। क्या बनेगा? चमगादड़। आगे पूछ रहा है, वह स्तनधारी जो खतरे के संकेत के समय गेंद के समान हो जाता है, यानी कि गोल हो जाता है, यानी क्या हो जाता है? गोल हो जाता है, वह कौन सा है? छचुंदर है बेटा, अपोसम है, कंटक चूहा है, यह फिर से ही है। बताओ भाई, तेजी के साथ में जवाब दो सभी बच्चे। सभी बच्चे तेजी के साथ में आंसर करेंगे फटाफट से, देरी नहीं करेंगे भाई। जवाब देने में टाइम नहीं लगना चाहिए, जवाब देने में टाइम नहीं लगना चाहिए। फौजियों वाली स्पीड से करो, फौजियों वाली स्पीड से करिए मैसेज फटाफट से। वह स्तनधारी जो खतरे के संकेत के समय गेंद के आकार का हो जाता है, कौन होता है जी? वो कंटक चूहा होता है। कौन रहता है? कंटक चूहा रहता है। आगे पूछ रहा है बेटा, केंद्रक विहीन लाल रुधिराणु किसमें पाए जाते हैं? केंद्रक विहीन यानी कि जिनमें केंद्रक नहीं पाया जाता, ऐसे लाल रुधिर अणु किसमें पाए जाते हैं बेटा? सरीसृप में पाए जाते हैं, स्तनधारियों में पाए जाते हैं, एम्फीबिया में पाए जाते हैं या फिर पक्षियों में पाए जाते हैं? बताइएगा। केंद्रक विहीन लाल blood cells, red blood cells किसमें पाई जाती हैं मेरे प्यारे बच्चों? तो किसमें पाई जाती हैं? स्तनियों में, यानी कि स्तनधारियों में पाई जाती हैं। बी ऑप्शन हो जाएगा हमारे क्वेश्चन का एकदम राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बच्चों कि बिल्ली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? बिल्ली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? विशेष लेंस के कारण, स्पष्ट कारण ज्ञात नहीं है अभी तक, जीन प्रभाव के कारण या फिर टेपिटम लुसिडम के कारण? बताएंगे बेटा, तेजी के साथ में जवाब देंगे। देखो बिल्ली होती है, तितली होती है, बिल्ली भी होती है, तितली भी होती है, और भी कई ऐसे प्राणी हैं जो इस कैटेगरी के हैं जिनकी आंखें रात के समय चमकती हैं बेटा, क्योंकि उनकी आंखों में क्या रहता है? लेपिटम लूसिडम रहता है। क्या रहता है? लेपिटम लूसिडम नामक एक चीज रहती है जिसके कारण रात्रि में उनकी आंखें चमकती हैं। ध्यान रखना बेटा, पेपर के मतलब के क्वेश्चन हैं सभी।
अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि मानव का जैविक नाम क्या है? मानव का जैविक नाम क्या है? होमो इरेक्टस है, होमो सेपियंस है, होमो हैबिलिस है या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएं भाई, फटाफट से जवाब दें। टाइम खराब नहीं करेगा कोई भी बच्चा, केवल क्वेश्चन का जवाब देंगे, इधर उधर की बातें करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। TECHNICAL टीम बड़ी सख्त बैठी हुई है, जो इधर उधर की बात करेगा उस बच्चे को ब्लॉक कर दिया जाएगा, पढ़ाई भी नहीं हो पाएगी और क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, PDF भी नहीं ले पाओगे। बेटा अगर असलियत में आप लोगों को पढ़ाई करनी है तो ही सेशन के साथ जुड़ा करें। जिनको मनोरंजन करना है बेटा, मनोरंजन के तो बहुत सारे बहुत सारे चैनल चले हुए हैं, उन पर जाओ ना आप, क्यों यहाँ पर अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो? मानव का जैविक नाम क्या होता है? मानव का जैविक नाम है जी होमो सेपियंस। मानव का जैविक नाम क्या है बेटा? होमो सेपियंस। बी ऑप्शन बन जाएगा हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला सवाल पूछ रहा है बेटा कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? मछली, मनुष्य, वहेल या फिर चमगादड़? बताओ बेटा, फटाफट से जवाब दें, तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई मेरे सभी अग्निवीर। सभी अग्निवीर तेज गति से जवाब देंगे कि निम्नलिखित में से चार ऑप्शंस में से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? तो मेरे लाडले बच्चों, चमगादड़ तो स्तनधारी होता है, वहेल भी स्तनधारी होती है, मनुष्य भी स्तनधारी होता है, जो मछली है वो स्तनधारी नहीं है। ए ऑप्शन बनेगा सही जवाब। अगला क्वेश्चन फौजियों के लिए, फौजी भाइयों के लिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा कि स्तनधारी वर्ग का विशिष्ट लक्षण क्या है, यानी कि स्तनधारियों की पहचान क्या है। पहला ऑप्शन है स्तन ग्रंथियां होती हैं उनके शरीर में, दूसरा है कि चार कोष्ठीय यानी कि चार चैम्बर वाला हृदय होता है उनका, और स्वेद ग्रंथियां होती हैं, या फिर ये सभी लक्षण हैं। बताएं, तेजी के साथ में जवाब दें। बिल्कुल सही बात है भाई, डी ऑप्शन हो जाएगा सही जवाब। ये सभी श्वेत ग्रंथियां भी होती हैं, चार चैम्बर वाला हृदय भी रहता है और स्तन ग्रंथियां भी रहती हैं। ये सभी लक्षण है बेटा किसके? स्तनधारी होने के। आगे बढ़ते हैं बेटा, इसका जवाब डी ऑप्शन है मेरे प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं, पूछ रहा है कि उल्टी उड़ान भरने वाला पक्षी कौन सा है? उल्टी उड़ान भरने वाला पक्षी कौन सा है? पेंगुइन है, बतख है, मोर है या फिर हमिंग बर्ड है? बताओ मेरे लाडले बच्चों, बताओ मेरे फौजियों, मेरे जुगर के, मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरी आंख के तारों, बता दो, तेजी के साथ में जवाब दे दो, ढीले ढाले मत पड़ो, फटाफट से आंसर कर देंगे मेरे भाई। उल्टी उड़ान भरने वाला पक्षी कौन सा है? तो उल्टी उड़ान कौन सा पक्षी भरता है बेटा? हमिंग बर्ड। कौन सा पक्षी भरता है? हमिंग बर्ड भरता है। तेजी के साथ में आगे बढ़ेंगे, बिल्कुल भी टाइम खराब नहीं करेंगे। सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ, जो उड़ नहीं सकता, ध्यान रखना, सबसे बड़ा है साइज में और उड़ने में असमर्थ है, जो सबसे तेज गति से दौड़ सकता है, वह पक्षी कौन सा है? वह पक्षी कौन सा है बेटा जो सबसे बड़ा है, उड़ने में असमर्थ है और तेज गति से दौड़ सकता है? पेंगुइन है, एमू है, ठीक है, ऑस्ट्रिच है या फिर कीवी है? बताएं भाई, बता दो बेटा, फटाफट से जवाब दो, फिर आप लोगों को बताता हूं कि इन क्वेश्चंस की फ्री PDF कैसे पा सकते हो। बताइएगा बताइएगा, तेजी के साथ में जवाब दीजिएगा, तेजी के साथ में आंसर करेंगे भाई सभी युवा साथी, सभी मेरे प्यारे बच्चे फटाफट से जवाब देंगे। सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो तेज गति से दौड़ सकता है वह कौन सा है बेटा? ऑस्ट्रिच है। कौन है वो? ऑस्ट्रिच है। सी ऑप्शन होगा राइट आंसर। अगला सवाल पूछ रहा है कि नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने बनाया है? नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया? न्यूटन ने, मेंडल ने, डार्विन ने या फिर इनमें से कोई नहीं? बता दो मेरे अग्निवीरों फटाफट से। जैसा क्वेश्चन वैसा जवाब, सोच समझ करके जवाब देना है, लेकिन स्पीड से जवाब देना है। ऐसा नहीं कि शाम तक, कल तक सोचते समझते रहो, परसों तक सोचते समझते रहो, अभी के अभी जवाब देना है कमेंट करके। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने बनाया बेटा? किसने बनाया? डार्विन ने। किसने बनाया? डार्विन ने बनाया। सी ऑप्शन होगा हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर। आगे पूछ रहा है बेटा, मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? ठीक है, पहले तो ध्यान रखना कि इंसुलिन किसकी दवाई है बेटा? मधुमेह की, जिसको शुगर बोलते हो। शुगर की, शुगर का जो हेल्पफुल एक हार्मोन है उसको कम करने के लिए क्या है? इंसुलिन। उसका आविष्कार किसने किया बताइएगा? एफ जी बेंटिंग ने किया था, हुक ने किया था, स्लीडेन एवं स्वान ने किया था या फिर ब्राउन ने किया था? बता दो, तेजी के साथ में जवाब दे दो। इंसुलिन की खोज किसने की? इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? डायरेक्ट भी आ जाता है क्वेश्चन। इंसुलिन का आविष्कार किसने किया मेरे लाडले बच्चों बता दो। इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? एफ जी बेंटिंग ने। किसने किया था बेटा? एफ जी बेंटिंग ने। केवल बेंटिंग भी लिखा आ जाता है तो वो भी आपका जवाब सही है। ठीक है, आगे पूछ रहा है बेटा आप लोगों से, पूछा जा रहा है कि वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? यानी कि ब्लड सर्कुलेशन होता है, कैसे कैसे होता है, उसकी व्याख्या किसने की? हार्वे ने, रॉस ने, मेंडल रोनाल्ड ने या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएंगे मेरे भाई। जो पढ़ेगा बेटा वो आगे बढ़ेगा, जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ेगा। ज्ञान की वैल्यू है, ज्ञान के दम पर ही पेपर आपका क्लियर हो सकता है, ज्ञान के दम पर ही पेपर क्लियर हो सकता है मेरे लाडले बच्चों। फटाफट से जवाब दीजिए। वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? तो राइट आंसर बन जाएगा इसका हार्वे। राइट आंसर क्या हो जाएगा जी? डॉक्टर हार्वे ने। आगे पूछ रहा है बेटा कि निम्नलिखित में से कौन सी व्याधि अनुवांशिक है? व्याधि मतलब बीमारी, कौन सी बीमारी अनुवांशिक? अनुवांशिक मतलब एक वंश से दूसरे वंश में, दूसरी पीढ़ी में आ जाती है। कौन सी बेटा? हीमोफीलिया है, पेचिस है, कैंसर है या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएं, तेजी के साथ में जवाब देंगे, तेजी के साथ में जवाब देंगे बेटा। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी अनुवांशिक है? कौन सी बीमारी जेनेटिक है?
बताओ बच्चों, राइट आंसर होता है बेटा इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर? हीमोफीलिया। हीमोफीलिया जो बीमारी है बेटा वो आनुवंशिक है और इस बीमारी में क्या होता है बेटा कि चोट लगने पर, चोट लगने पर जब ब्लड निकलता है तो वो आसानी से बंद नहीं होता है, यानी कि ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होती है। ये एक तरह की बीमारी होती है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया बीमारी में क्या होता है बेटा, जब किसी को चोट लग जाती है तो सामान्य रूप से तो विटामिन के की वजह से क्या हो जाती है, क्लॉटिंग होने लग जाती है, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों में ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होती, ब्लड जमता नहीं है, वो बहता रहता है, बहता रहता है, तो उस बीमारी को क्या बोलते हैं, हीमोफीलिया कहते हैं। तो ये जेनेटिक होती है बेटा, अगर पेरेंट्स को है तो बच्चों को भी होगी, उनके बच्चों को भी होगी, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पूछ रहा है बेटा कि तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? अभी थोड़ी देर पहले पूछा था कि बिल्ली की आंखें क्यों चमकती हैं, आप लोगों को ध्यान होगा, बताइएगा। विशेष लेंस के कारण, टेपिटम लुसिडम के कारण, जीन प्रभाव के कारण, या फिर इनमें से कोई नहीं। जवाब वही है, उस टाइम पर भी मैंने बताया था कि बेटा बिल्ली है, तितली है, ठीक है, और बिलाव वगैरह, ऊद बिलाव वगैरह, ठीक है, ऐसे बहुत सारे प्राणी हैं इस कैटेगरी में जिनकी आंखें रात के टाइम चमकती हैं। वो किसके कारण चमकती हैं बेटा? टेपिटम लुसिडम के कारण चमकती हैं। एक चीज़ पाई जाती है इनकी आंखों में, उसके कारण चमकती हैं रात्रि के समय, ठीक है। बी ऑप्शन बन जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा, अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है? अमरत्व का मतलब जो कभी ना मरे। अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है? स्पंज में पाया जाता है, ओरेलिया में पाया जाता है, हाइड्रा में पाया जाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएंगे बच्चों, अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है? जो कभी नहीं मरता वो कौन सा जीव है इनमें से? स्पंज है, ओरेलिया है, हाइड्रा है, या फिर इनमें से कोई नहीं? बता दो बेटा। चलिए, अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है? हाइड्रा में पाया जाता है। अमरत्व का गुण किसमें पाया जाता है बेटा? हाइड्रा में पाया जाता है। अगला सवाल पूछ रहा है कि हाइड्रा का प्रचलन अंग क्या है? हाइड्रा का प्रचलन अंग क्या है बेटा? कूटपाद है, सीलिया है, मुकुलन है, या फिर इनमें से कोई नहीं? फटाफट से जवाब देंगे। हाइड्रा का प्रचलन अंग क्या है? हाइड्रा का प्रचलन अंग क्या होता है मेरे लाडले बच्चों? मुकुलन रहता है। क्या रहता है? मुकुलन। सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन मेरे अग्निवीरों के लिए पूछ रहा है बेटा कि पावो क्रिस्टेसस, पावो क्रिस्टेसस किसका वैज्ञानिक नाम है? पावो क्रिस्टेसस किसका वैज्ञानिक नाम है बेटा? बाघ का, मोर का, मनुष्य का, या फिर मेंढक का? बताओ मेरे लाडले बच्चों, मेरे अग्निवीरों, फटाफट से जवाब दे दो, तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई, कोई रुकेगा नहीं, कोई झुकेगा नहीं। पढ़ते हुए चलना है, बढ़ते हुए चलना है, सिलेक्शन लेते हुए चलना है। चंद दिनों की मेहनत है, उसके बाद में वर्दी आपके कंधों पर। बताओ बेटा, जो पढ़ेगा वो आगे बढ़ जाएगा, जो नहीं पढ़ेगा वो मनोरंजन करता रह जाएगा, कभी एक चैनल पे, कभी दूसरे चैनल पे, कभी तीसरे चैनल पे। वो इस बार भी मनोरंजन कर रहा है, अगली बार भी मनोरंजन करेगा। पढ़ने वाले बच्चे वर्दी ले जाएंगे। पावो क्रिस्टेशस किसका वैज्ञानिक नाम है बेटा? भारतीय मोर का। बी ऑप्शन बनेगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन उल्टा भी पूछ लेता है बेटा कि भारतीय मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो जवाब क्या हो जाएगा? पावो क्रिस्टेशस। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है बेटा, वह पक्षी जो अपने शत्रु से बचाव के लिए अपना सिर रेत के अंदर कर लेता है कौन सा है? सैंड पाइपर है, एमू है, शतुरमुर्ग है या फिर कीवी है? बताओ बेटा। आप लोगों को इन क्वेश्चंस के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि बेटा ये सारे वही क्वेश्चंस हैं जो पहले आर्मी या आर्मी अग्निवीर परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। बेटा मेरे सेशन में फालतू का एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, मैं आपके दिमाग को डस्टबिन नहीं बनाऊंगा, डस्टबिन नहीं बनाऊंगा आपके दिमाग को। इसके लिए वही क्वेश्चंस लेकर के आऊँगा जो पेपर में आए हुए हैं और भविष्य में फिर से पूछे जाने की संभावना है। इसी वजह से मैं कहता हूँ बेटा बार बार आप लोगों से कि मेरे सेशन में जो भी क्वेश्चन पढ़ाए जाएँ इनको अच्छे से याद कर लो। चाहो तो एक डायरी बना लो, एक नोटबुक में लिख लो, लेकिन उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। उससे ज़्यादा आसान ये है कि आप इन क्वेश्चंस की फ्री PDF मंगवा लिया करो, उससे रिवीजन कर लिया करो। फ्री PDF कैसे मिलेगी अभी बताऊंगा बेटा। 545 है, 550 पर आएंगे उसके बाद में बताऊंगा। 550 तक कवर करा के बताऊंगा फ्री PDF कैसे मिलेगी। बताइए बेटा, वह पक्षी जो शत्रु से बचाव के लिए अपना सिर रेत के अंदर कर लेता है कौन है वो? वो शतुरमुर्ग है। कौन है? शतुरमुर्ग। अगला सवाल पूछ रहा है बेटा कि डॉल्फिन वर्गीकृत किसमें किए जाते हैं? मत्स्य में, सतनी में, सरीसृप में या फिर उभयचर में? बताओ बेटा, डॉल्फिन जो रहती है वो कस, किस तरह का प्राणी है? मत्स्य है, मछली है मतलब सतनी है यानी कि स्तनधारी है, सरीसृप है या फिर उभयचर है? बताओ बेटा, बताओ फटाफट से, तेजी के साथ में जवाब देंगे भाई, तेजी के साथ में जवाब देंगे मेरे सभी प्यारे बच्चे। बताओ बेटा, आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूँ बेटा, शाम को साढ़े सात बजे से साइंस की प्रैक्टिस चलती है और रात को साढ़े आठ बजे से मेरे प्यारे बच्चों, रात को साढ़े आठ बजे से आर्मी अग्निवीर परीक्षा के लिए जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस चलती है हर रोज़। डॉल्फिन किस में वर्गीकृत किया जाता है बेटा? सतनी में, यानी कि स्तनधारियों में वर्गीकृत किया जाता है। बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अगला सवाल पूछ रहा है कि निम्न में से किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती? अश्रु ग्रंथि मतलब आंसू की ग्रंथि, रोने का जो आंसू निकलते हैं ना उनकी ग्रंथि नहीं होती, किसमें नहीं होती बताइएगा। मनुष्य में नहीं होती, बैल में नहीं होती, कुत्ता में नहीं होती या फिर घड़ियाल में नहीं होती। बताओ बेटा फटाफट से जवाब दें। निम्नलिखित में से किस जंतु में अश्रु ग्रंथि यानी कि आंसू वाली ग्लैंड नहीं होती? तो बेटा मनुष्य में तो होती है, बैल में भी होती है, कुत्ता में भी होती है, घड़ियाल में नहीं होती मेरे लाडले बच्चों। अश्रु ग्रंथि किसमें नहीं होती? घड़ियाल में नहीं होती। अश्रु ग्रंथि किसमें नहीं होती? घड़ियाल में नहीं होती। तुम लोगों में से है कोई सा घड़ियाल? मनुष्य है? मनुष्य हो, मनुष्य हो तो बेटा अश्रु ग्रंथि होती है, पता है आप लोगों को, घड़ियाल में नहीं होती। ठीक है, अगर कोई रोता नहीं है तुम में से तो ध्यान रखना आप क्या हो।
<laughs> ठीक है, सच्चाई है, सच्चाई बता रहा हूँ। जो मनुष्य है बेटा वो इमोशनल है, वो कभी ना कभी रोता है। चलिए अगला क्वेश्चन आता हुआ, सबसे विषैली मछली कौन सी है? पाषाण मछली है, समुद्री मछली है, आरा मछली है या फिर विद्युत मछली है? बताओ लाडले बच्चों, बताओ मेरे अग्निवीरों, फटाफट से, फटाफट से जवाब दो मेरे भाई, फटाफट से आंसर करो। सबसे विषैली मछली कौन सी है मेरे अग्निवीरों? सबसे विषैली मछली कौन सी है? सबसे विषैली मछली कौन सी है? पाषाण मछली, जिसको स्टोन फिश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टोन फिश कहा जाता है मेरे लाडले बच्चों। क्या कहा जाता है? स्टोन फिश कहा जाता है। सबसे विषैली मछली कौन सी है? पाषाण। पाषाण का मतलब स्टोन, पत्थर। स्टोन फिश होती है सबसे विषैली मछली। दो क्वेश्चन के बाद बताऊंगा बेटा फ्री PDF कैसे मिलेगी। पूछ रहा है कि सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? अरे वाह, इसको तो ना ही पूछता तो ही अच्छा था, लेकिन पेपर में आया हुआ है तो पूछा जा रहा है बेटा। सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? सूर्य से, हवा से, समुद्र से या फिर चंद्रमा से? तो बच्चा बच्चा जानता है सूर्य से प्राप्त होती है। सौर ऊर्जा का मतलब ही क्या है? सूर्य से प्राप्त ऊर्जा। चलिए बेटा आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन और फिर फ्री PDF कैसे मिलेगी वो बताएंगे। पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? ऐकारिकी कहलाता है, औतिकी कहलाता है, पादप शारीरिकी कहलाता है या फिर वर्गिकी कहलाता है? बता दो मेरे अग्निवीरों, फटाफट से जवाब दे दो मेरे भाई, फटाफट से जवाब दो तेजी के साथ में, तेजी के साथ में जवाब दो बेटा। पेपर के मतलब के क्वेश्चन है। अंगूठे का निशान दबा करके वीडियो को जरूर लाइक कर दो गुरु दक्षिणा के रूप में, बार बार ना कहना पड़े इसके बारे में। और जो मेरे साथी पहली बार वीडियो पर आए ना बेटा, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पर हर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम से पहले पहले प्रैक्टिस करा दिए जाएंगे। और पेपर में जब आप बैठोगे तो आपको ध्यान आ जाएगा कि हाँ भाई सर ने कराया था। बस एक चीज़ दुविधा कर सकती है आपको और एक ही चीज़ आपको सफलता दिला सकती है, जो बच्चा प्रैक्टिस करने के दौरान अपने आंसर्स को सही कर लेगा, मतलब अपनी कमियों को पूरा कर लेगा, जिनका जवाब नहीं पता है उनका जवाब जान लेगा बेटा, वो तो पेपर को करके आ जाएगा पास, ठीक है। और जो अपनी कमियों, जो केवल प्रैक्टिस करके जाएगा, अपनी कमियों को पूरा नहीं करके जाएगा बेटा, उसको पेपर में बैठ करके ये तो लगेगा कि हाँ भाई पढ़े हुए क्वेश्चन हैं, लेकिन सही जवाब क्या है उसमें कन्फ्यूजन रहेगी और कन्फ्यूजन में जवाब गलत लगा के आ सकते हो आप लोग, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये हुआ बेटा, जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों को प्रैक्टिस कराऊँ ना मैं, चाहे साइंस के, चाहे जीके के, चाहे किसी और सब्जेक्ट के, एग्जाम से पहले पहले बेटा हर क्वेश्चन का जवाब रट दो, हर क्वेश्चन का जवाब रट दो, जिससे कि पेपर में बैठ करके उलझन ना हो। उलझन वाला दिमाग गलत होता है क्वेश्चन, ठीक है, और सुलझा हुआ दिमाग सही करता है क्वेश्चन। चलिए बाकी आप समझदार हो, पढ़े लिखे हो। पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है? पादप शारीरिकी कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? पादप शारीरिकी कहलाता है। सी ऑप्शन बढ़ जाएगा एकदम राइट आंसर।
अब बेटा बारी है फ्री PDF पाने की। तो मेरे प्यारे बच्चों, फ्री PDF पाने के लिए ये वाला जो नंबर है ना, फ्री PDF पाने के लिए ये वाले नंबर को आप अपने फ़ोन में सेव करना। जब नंबर सेव हो जाए बेटा तब व्हाट्सअप पर जाना, जब नंबर सेव हो जाए तब व्हाट्सअप पर जाना और व्हाट्सअप पर जा कर के मेरे प्यारे बच्चों एक ही मैसेज भेजना है। क्या भेजना है? आर्मी। क्या लिख करके भेजना है? आर्मी लिख करके भेजना है, कुछ और लिख करके नहीं भेजना है। एक ही बार मैसेज करना है बेटा, एक ही बार मैसेज करना है। तीन से पाँच घंटे में टाइम लगेगा, तीन से पाँच घंटे में, तीन से पाँच घंटे का टाइम लगेगा। तीन से पाँच घंटे में बेटा आप लोगों को व्हाट्सअप के एक ग्रुप में जोड़ दिया जाता है। आप लोगों को व्हाट्सएप के एक ग्रुप में जोड़ दिया जाता है बेटा, और ये वही ग्रुप है जिसमें आप लोगों को हर रोज़ के पढ़ाई हुए की फ्री PDF मिलेगी। क्या बोला है बेटा मैंने? हर रोज़ जो कुछ भी पढ़ाया जाता है उसकी फ्री PDF इस वाले व्हाट्सएप ग्रुप में मिलती है बेटा। इस वाले व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए ये नंबर सेव कर लो, व्हाट्सएप पर जा कर के लिख करके भेज देना आर्मी। एक बार मैसेज करना है, तीन से पाँच घंटे में आप लोगों को इस PDF वाले ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, और किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन हो, कोई बात पूछनी हो बेटा, ये मेरा Whatsapp Number है, इस पर मैसेज कर देना, मैसेज छोड़ देना और अपनी बारी का इंतजार करना। बार बार कॉल या मैसेज नहीं करना है, वरना TECHNICAL टीम नंबर को ब्लॉक कर देती है। चलिए बेटा, इन्हीं शब्दों के साथ में आप लोगों से अनुमति लेते हैं। अब साढ़े आठ बजे से जीके के क्वेश्चंस के साथ में हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप लोग खाते रहो, खिलखिलाते रहो, पढ़ते रहो और यूं ही आगे बढ़ते रहो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।